ओल्लेट गाइज अमजाइज एर बैक विट अनदर वीडियो और आज की इस वीडियो में डिसकस करने जा रहा हूं मैं आइफून SE 2020 के बारे में तो क्या यह आपको डिवाइस बाई करना चाहिए यह यह नहीं क्या डिसद्वांटिजीज है इसकी प्राइसिंग क्या होने वाली है पाकिस्तान में और यह पाकिस्तान में कब तक रिलीज हो जाएगा सारी चीज़े इस वीडियो में डिसकस करूंगा तो वीडियो शुरूर करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो के बारे में और अगर डिजाइन की बात करी रहा हूं तो मैं आपको बता दूं सेम इसी तरह का डिजाइन होगा यह मेरे पास आइफून 7 है लेकिन जो चीज आपको डिफ्रेंट मिलेगी आइफून SE में वह यह है कि यहाँ पे आपको ग्लास बैक मिलेगी जैसे कि आपको लेकिन यह डिजाइन वाइस तो ओल्डर जेनरेशन जैसे है बट जो इसकी अंदर की परफॉर्मस है वह बहुत ज्यादा पावर्फुल मुबाइल है यह अगर आइफून SE को मैं कंपेर करूं आइफून 11 से तो आपको सिविलर एक्सपीडियन्स ही मिलेगा आइफून में 11 प्रो और 11 में मिलती है जिसका मतलब है कि आपको काफी ज्यादा फास्ट स्पीड मिलेगी और परफॉर्मस तो इसमें बहुत ही अच्छी होने वाली है यह मुबाइल कहीं भी आपको स्लो नहीं मिलेगा एंकर इस तीन जीबी की इसमें रहम है जो के काफी ज्यादा अच् मिलेगा जस्ट उन्होंने उसके जी क्वालिटी है वो थोड़ी बहुत अच्छी की है तो इसका मतलब भी है कि जो आपको बैटरी टाइम में मिलेगा वो काफी अच्छा मिलने वाला है तो गाइस इसमें जो स्टोरिज ऑप्शन मिलती है आपको 64 128 और 256 GB की मिलती है और इस में dual sim की भी sport है विच ही super cool एक आपको जो electronic sim जिसको e sim भी कहते है वो चलेगी और दूसरी जो है physical sim इसमें चलेगी और गैस बात करें camera की तो camera भी बहुत अच्छे होने वाले है आईफोन SE के आपको वही वाला camera मिलता है जो आपको iPhone 11 और 11 Pro में मिलता है लेकिन single camera of course लेकिन ज 12 megapixel का back camera है और front जो है वो आपको 7 megapixel का camera with a portrait which is super cool और अगर आप इस camera को compare करो iPhone XR से और iPhone 11 से तो ये जाहिरी सी बात है बेदर होगा because ये latest है और iPhone 11 से compare करो तो थोड़े सी आपको downgrade मिलेगी इसमें लेकिन इतनी performance में आपको ये बुरा camera नहीं मिलेगा इनके इसके मैंने कुछ pictures देखे हैं जो कि काफी अच्छी quality की pictures खीच लेता है ये camera और कुछ जो इसमें additional features है वो ये है क्योंकि इसकी glass bag है तो wireless charging की support भी मिलेगी और साथ ही साथ ही mobile fast charging support भी करता है IP67 rating है that means कि ये water resistant भी होगा और साथ ही साथ colors जो है इसमें वो काफी अच्छी है तीन color options आपके पास आजाती है iPhone SE 2020 में first जो है वो red है उसके बात black यहां space gray भी आप क्या जक्ते हो उसको और साथ ही साथ white है तो ये तीन color की options हमारे पास मिल जाती है iPhone SE 2020 में अब बात करते है इसकी pricing in Pakistan तो Pakistan में क्या price होने वाली है इसकी जो US में price है 64GB model की वो है 399 US dollars लेकिन अगर इस price को मैं compare है तो देख लेते हैं क्या price होने वाली है Pakistan में है Siri I'm here Convert 399 US dollars to Pakistani rupees 399 US dollars is 65,076 Pakistani rupees and 90 paise तो guys आप देख सकते है 65,000 rupees का है अभी current जो US dollar का rate है उसके लिहाज से लेकिन अभी जो ये 65,000 यानि के 399 US dollars है इसमें कोई tax add नहीं है कि कुछ additional taxes भी होते हैं जो के roundabout हमारे पास 72, 73 के करीब करीब बन जाएंगे और जब आप इसको PTA approved करवाओगे यानि के जो भी पूरा mobile use करोगे तो मेरा खियास से जो ये mobile है 77, 75 यहां तो under 80 मिलेगा यहां above 80 मिलेगा which is super high price in my opinion देखो यार अगर आप इसको compare करो किसी भी mobile के साथ यहां से गर आप देखोगे iPhone 7 यह iPhone SE में आपको कोई difference ही नहीं मिलेगा इवन iPhone 6 में भी आपको कोई difference नहीं मिलेगा तो आप 80,000 रुपीज खर्च कर रहे एक new iPhone के लिए और आपको तब भी old design मिलता है तो यह काफी एक you know weird सी बात हो जाती है तो इस फुरह से मैं recommend करूँगा कि यहार अगर आप लोग buy करना चाहते हो आपके पास इतने पैसे हैं तो आप iPhone XR या iPhone X buy कर सकते हो used में because यह काफी अच्छी option मिलेंगी आपको इन दोनों ही iPhone में अगर हम iPhone X को देखें तो जल्दी इसका review भी बनाने वाला हूँ है by the way और इसका मैंने एक vlog भी बनाया है यह मैंने कितने का buy किया और by the way old X से मैंने buy किया तो आप लोग वो लास्मी देखना तो अगर आप लोग old X can also follow me there or as early as possible मैं उसका reply दे दूगा जब मैं आपका message देखूँगा तो मैं लास्मी उसका reply दूगा ऐसा नहीं होगा कि मैं आपका message देखे जो है उसको ignore कर दूँ तो as early as possible मैं उसका reply दे दूगा तो move to the main topic जो हम main topic पे बात कर रहे थे iPhone XR और जो iPhone X सा यह काफी जादा अच् reserve करता कि उसको new design मिलेगा अगर अब compare करें iPhone XR को और iPhone X को तो यह दोनों ही new design में है इनकी front भी आपको जो एक Apple का typical looking design है जो कि iPhone 12 Pro में भी मेरा इस तरह का design ही मिलेगा आपको हो सकता कि नोच जो है वो छोटी हो जाए इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा of course लेकिन अभी हम ब सकता है कि पाकिसान में जो you know used में price है वो around इतने ही अगर आपको iPhone you know SE 2020 80,000 या 82 इससे अबव भी हो सकता है of course यह थोड़ा बहुत less भी हो सकता है तो इतने ही price में थोड़े से और add कर कि आपको iPhone XR और iPhone XB मिल सकता है तो in my opinion आप लोग consider कर सकते हैं इन दो mobile को buy करने में लेकि अगर आप चाहते हैं कि यार आपको एक compact device चाहिए आपको latest display से कोई फरक नहीं बढ़ता लाइक आपको एक अच्छा camera वाला device चाहिए और आप चाहते हैं कि performance बहुत ही अच्छी हो तब आप buy कर से रहते हैं new iPhone SE performance में तो बहुत ही अच्छा होगा और even iPhone X और XR से भी बहुत ज़्यादा powerful होगा यह device तो गाइस लासी mobile Pakistan में कब available होगा तो of course आपको पजाई है कि Apple officially Pakistan में तो काम नहीं करती लेकिन मेरा ग्याल से यह mobile आपको में के mid यह June के first week में में मिल जाएगा in Pakistan थोड़ा बहुत of course late भी हो सकता है in some current situations तो गाइस यह एक वीडियो थी डिटेल में iPhone SE 2020 के बारे में I hope आपके कुछ doubts clear होंगे इस वीडियो से अगर आपका कोई big question है तो आप लोग मेरे से directly Instagram पर पूछ सकते हैं I hope this video is helpful for you, thanks for watching, don't forget to subscribe, like and share this video